शास्त्रों के वाक्य हैं। इस प्रकार से सत्रहवें अध्याय में भगवान ने तीन गुणों की महत्ता बतलाई। सतोगुण में आने से ये पूरा समाज, ये पृथ्वी सतयुग में प्रवेश कर जाती है। आज भी आज भी अगर विश्व सत्य में हो तो पृथ्वी के ऊपर सतोगुण है। और जब सतोगुण की एक टांग भी टूट जाए, कहते हैं कि धर्म ये चारों युगों में, सतयुग में धर्म चारों टांगों पर खड़ा रहता है। जब बैल चारों टांगों पर खड़ा रहता है। शिव जी के शिवालय में जब जाते हो आप तो शिवालय में प्रवेश करने से पहले ही आपको नंदी जी बैठे मिलते हैं, शंकर भगवान के वाहन। वो बैल का स्वरूप है, वो चार, वो धर्म का स्वरूप है। उसको हम पहले हाथ लगाते हैं कि हम धर्म के ऊपर चल रहे हैं। हे भोलेनाथ, हमारे प्रणाम स्वीकार करो, हमारा दूध स्वीकार करो, हमारा जल स्वीकार करो। हम आपको फूल लाए हैं, पत्ते लाए हैं, फल लाए हैं। नंदी जी के पहले हम हाथ लगाते हैं चरणों के। सतयुग में धर्म चारों पांवों पर खड़ा होता है, इसलिए सतयुग कहलाता है। सच्चाई, सफाई, तपस्या और दया, ये चार पांव हैं धर्म के। यह शत प्रतिशत चारों पांवों पे सतयुग खड़ा होता है, इसलिए सतयुग कहलाता है। धर्म खड़ा होता है, इसलिए वो सतयुग कहलाता है। ऐसा समय। फिर एक टांग कैसे टूटती है? 25% लेस हो जाता है धर्म, तो त्रेता युग आता है। और यदि दो टांग टूट जाए तो द्वापर युग आता है। पर, पैर, द्वापर, दो पैर, दो पैर पर धर्म खड़ा रहता है। 50% धर्म लुप्त हो जाता है समाज से। फिर आता है कलयुग। कलयुग में एक टांग पर, प्रारंभ में एक टांग पर कलयुग स्टार्ट होता है। वन फोर्थ धर्म रहता है। शास्त्र कहते हैं कि Shri कृष्ण भगवान के इस धराधाम से जाने के समय से ही कलयुग का प्रारंभ है। यानी 5300 वर्ष कलयुग के, कलयुग को हो गए चलते हुए। कलयुग की आयु चार लाख बत्तीस हजार वर्ष आकी है। तो धर्म बिगनिंग में एक टांग पर यानी 25% धर्म बचता है इस धरती के ऊपर, समाज के अंदर। लेकिन कलयुग की आयु इतनी अधिक है कि धीरे धीरे टांग भी वीक, कमजोर पड़ जाती है, क्षत विक्षत हो जाती है और धर्म पूर्णतया कलयुग में गिर पड़ता है।
कहिए कि जब जा, जब धर्म गिर पड़ता है उसी समय को कलयुग कहा जाता है। कल है युग, घर घर में कलह है, देश विदेश, एक देश दूसरे देश से टकरा रहा है, काले गोरे का कलह है, मैं मेरे का बड़ा बोलबाला हो जाता है, आदमी इतना सेल्फिश हो जाता है कि वो दूसरे अब अपने स्वार्थ के लिए लाखों आदमी मरे तो मरो, कोई परवाह नहीं है। ये कल है युग है, कलयुग कहते हैं इसको। इसलिए शास्त्रों ने, महात्माओं ने, चैतन्य महाप्रभु ने और अनेकों ने यही कहा है कि कलयुग जो, तुलसीदास जी महाराज कितनी सुंदर चौपाई में गाते हैं, कलयुग केवल नाम आधारा, सिमर सिमर नर उतर ही पारा। कलयुग में हरि का नाम एकमात्र आधार है। यदि कोई को कलयुग ये संसार से जन्म मरण जरा व्याधि के चक्कर से छूट के मुक्त होके भगवत धाम को जाना हो तो हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलो नास्तेव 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 गतिरन्यथा। इस कलयुग में केवल हरि का नाम, केवल हरि का नाम, केवल हरि का नाम ही एकमात्र मार्ग है उस प्रभु के धाम में जाने का, उस परमानंद में प्रवेश पाने का। और कोई मार्ग नास्तेव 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 नहीं है, नहीं है, नहीं है। ये उपनिषदों के वाक्य हैं और चैतन्य महाप्रभु जी ने अपने जीवन भर इनका उपदेश किया। Hare नाम Hare नाम Hare नाम एव केवलम कलो नास्तेव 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 गतिर अन्यथा। Hare कृष्णा Hare कृष्णा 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 Hare Hare, Hare रामा Hare रामा Ram Ram Hare Hare, Hare कृष्णा Hare कृष्णा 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 Hare Hare, Hare रामा Hare रामा Ram Ram Hare Hare. भगवान के पवित्र नामों का कीर्तन कीजिए, जप कीजिए, आप पवित्र हो जाएंगे। आपको उस वस्तु की प्राप्ति हो जाएगी जिसके लिए बड़े बड़े संत तरसते हैं। आनंद, परमानंद, भगवत प्राप्ति।
इस प्रकार से आज का जो सत्संग का प्रसंग है वो अठारहवें अध्याय है, श्रीमद् भागवत गीता का अठारहवां अध्याय, उसमें प्रवेश करने और सत्संग करने आज हम जा रहे हैं। श्रीमद् भागवत गीता आपको सतपथ के दर्शन करा देती है और जो श्रीमद् भागवत गीता को हृदयांगम करके जीवन को जीता है उसको भगवत प्राप्ति करा देती है। इतना पावरफुल यदि ये शास्त्र नहीं हो तो कोई भगवान Shri कृष्ण की वाणी है, गीता शास्त्रमिदं पुण्यम यो पठेत प्रियतः पुमान विष्णो पदम एवाप्नोति भय शोक आदि वर्जिता। विष्णु पद यानी वैकुंठ, वैकुंठ को प्राप्त कर लेता है आदमी और जीते जी इस संसार में भय और चिंताएं व्याप्त नहीं होती गीता की शरण में रहने से, गीता का अध्ययन करने से। गीता अध्ययनशीलस्य प्राणायाम परस्य च। प्राणायाम क्या? प्राणायाम के परायण रहने वाला, यानी सांस सांस में गीता आपकी हृदय में बसी हो, प्राणायाम। गीता अध्ययनशीलस्य, गीता का अध्ययन करने वाला प्राणों से, हृदय से, प्रेम के साथ, भक्ति के साथ, श्रद्धा के साथ। यही नहीं कि हम चलो हम डॉक्टर हैं, हम पढ़ लेते हैं क्या लिखा है, ओ ओ ओ हाँ हाँ जानते हैं हम गीता में, अरे ठीक है वो गी नहीं, ये ये शास्त्र नित्य नूतन है। ये नहीं कि वो पांच हजार वर्ष पहले का समय था, कृष्ण जी ने अर्जुन को उपदेश किया, हमें क्या लेना देना, नहीं। अर्जुन के माध्यम से युग युगों के लिए भगवान ने तो कहा है कि सृष्टि के प्रारंभ में ये भागवत गीता का ज्ञान मैंने सूर्य लोक के राजा विविस्वानु को दिया था। अभी वैज्ञानिकों को तो ये बात समझ में आती नहीं कि सूर्य लोक में भी राजा होता है। सूर्य लोक तो एक जलता हुआ आग का गोला है, इससे आगे उनकी मति नहीं जाती। इतना तो जानने लगे हैं वैज्ञानिक कि सूर्य की जो आगे जो अग्नि की लपटें उठती हैं उनमें बहुत अधिक तापमान है, लेकिन जितना भीतर जाओ उतना तापमान कम होता जाता है। नहीं, सूर्य लोक के ऊपर हम जैसे पृथ्वी पर रहते हैं ऐसे लोग रहते हैं, ये शास्त्र कहते हैं और शास्त्र प्रमाण है।
तो राजा विविश्वानु थे कभी? वैवस्वत मनु, उसके बाद, उनके बाद वैवस्वत मनु, आज की ता फिर इक्ष्वाकु महाराज, वैवस्वत मनु के पुत्र। तो इन इन बातों को समझने के लिए हमें भागवत गीता पढ़नी चाहिए। इमं विवस्वते योगम प्रोक्तवान हम अव्ययम विश्वान मनवी प्राह मनुरिक्षा कवे ब्रवीत। एवं परंपरा प्राप्तम इमं राजऋषियो विदुः स काले नेह महताः योगो नष्ट है परंतप। स एवायं मया ते अद्य योग प्रोक्तः पुरातनः भक्तो असी मे सखा चेती रहस्यम हे तद उत्तमम। हे अर्जुन, ते तू मेरा भक्त है और मेरा मित्र भी, इसलिए वही पुरातन ज्ञान तुझे मैं देने जा रहा हूं, ध्यान से सुन। ठीक है, समय का अभाव है इसलिए मैं वाणी को विराम देता हूं। जय गोपाल। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयामुदीरयेत्। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवते उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। ओ शांति शांति शांति। जय गोपाल। आइए सत्संग प्रेमी जनों, आपका हार्दिक स्वागत है इस श्रीमद् भागवत गीता के इस सत्संग में। पिछले सत्संग की कड़ी में हम नहीं कह पाए, समय का अभाव था। आइए आज श्रीमद् भागवत गीता के 18वें अध्याय में प्रवेश करते हैं और भगवान की मधुर वाणी को सुनते हैं, जो वाणी सभी का कल्याण करती है।
एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम एको देवो देवकी पुत्र एव। एको मंत्रस्य तस्य नामानि यानी कर्माप्य एकम तस्य देवस्य सेवा। लोग भ्रमित होते हैं कि एको मंत्रस्य तस्य नामानि यानी कि देव की पुत्र का ही एकमात्र मंत्र है, औरों का नहीं, अनेकों धर्म है धरती पर और दूसरी धरतियों पर नहीं, एको बहु नाम, वो एक ही तो बहुत नामों से जाने गए हैं। परमेश्वर तो एक ही है सभी का, हम सभी उनके अंश हैं। ममेवांशो जीव लोके जीव भूतः सनातन। जय भगवान ने स्वयं कहा है गीता में कि अनंत ब्रह्मांडों में ये अनंत आत्माएँ ये मेरे अंश हैं, हम सभी उनके अंश हैं। फिर उनको आप चाहे कृष्ण कहो, Ram कहो, रहमान कहो, अल्लाह कहो, बिस्मिल्लाह कहो या जीसस कहो, जो कुछ, अनेकों नाम है, एको बहु नाम, बहुत नामों से जाने गए, करोड़ों खरबों नामों से, अरबों नामों से, एक ही परमेश्वर है। संस्कृत के विद्वानों ने उनको कृष्ण कह के बोला क्योंकि उनका जैसा आकर्षण कहीं नहीं है। है क्या? परमेश्वर का जो परम ऐश्वर्यवान है, जो षड ऐश्वर्य प्रधानता में जिनके पास है, उनके जैसा कोई, वो परम रूपवान है, परम शक्तिवान है, परम धनवान है, परम वैराग्यवान है, परम बुद्धिमान है। तो षड छह ऐश्वर्य प्रधानता में जिनके पास है उनको परमेश्वर कहते हैं। इसलिए उनका जैसा कोई आकर्षण कहां मिलेगा? ब्रह्मा जी कहते हैं ईश्वर परमः कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारणम। He is the cause of all causes. वो परम आकर्षण, वो कृष्ण, संस्कृत में कृष्ण कहते हैं, हिंदी में हम आकर्षण कहते हैं, इंग्लिश में अट्रैक्शन कहते हैं। Is the all attractive, it means Krishna, जो सबको मोहित करते हैं। उनका एक नाम मोहन है, मनमोहन, सबके मन को चुरा लेते हैं, मोहित कर लेते हैं, अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं। द्वापर में भी जब कृष्ण थे तो सब उनको, उनके रूप को देख करके सब उनके झुक जाते थे चरणों में, मोहित हो जाते थे उनको देखते ही। असुरों को छोड़ के, असुरों को छोड़ के, असुर भी टूट जाते थे, लेकिन समय लगता था समझने में।
और या फिर भगवान की इच्छा नहीं थी, उनको पनिशमेंट देना ही था, तो फिर वो कैसे समझे भगवान को? उनको पनिश करने के लिए तो आए थे। यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। वो आए असुरों के संहार के लिए थे, असुरों का संहार किया, ये पृथ्वी का भार उतारा जो पापियों से लदा पड़ा था। श्रीमद् भागवत गीता का 18वां अध्याय सुनिए। अर्जुन उवाच, अर्जुन बोले, संन्यासस्य महाबाहो, संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वम् इच्छामि वेदितुम् त्यागस्य च ऋषिकेश पृथक केशनिसूदन। Arjuna said, O mighty armed one, I wish to understand the purpose of renunciation, yani tyag, and of the renounced order of life, yani sannyas. O killer of the Keshi demon, master of the senses. यहाँ अर्जुन ने पूछा है, भगवान के दो नाम यहाँ पर अर्जुन ने अपने मुख से उच्चारण किए। एक तो ऋषिकेश कह के बोला है अर्जुन, और दूसरा केशनी सुदन। केशी नाम का एक राक्षस कंस का भेजा हुआ, जो घोड़े के रूप में, एक ताकतवर घोड़े के रूप में आया था और लात दे दे के और कृष्ण बलराम को मार देने की चेष्टा की। भगवान कृष्ण तो बाल स्वरूप में थे उस समय, 8 साल की अवस्था होगी, 9 साल की होगी। उन्होंने पांव पकड़ के उन-, उस केसी को ऐसा ऊपर को फेंका कि वो ताड़ के पेड़ में अटक गया और मुंह खोल दिया, मर गया। तो इसलिए लोगों ने केसनी सूदन कह के पुकारा, केसी को मारने वाले। उनका एक नाम केसनी सूदन पड़ गया। ऋषिकेश कहते हैं जो सभी इंद्रियों को तृप्त कर दे, सारे विश्व ब्रह्मांड को जो तृप्त कर दे, उसको ऋषिकेश कहते हैं। तो Master ऑफ द सेंसेज, और जो, अ, जो तमाम सेंसेज यानी इंद्रियां, इंद्रियों का Master जो होता है उसको सेंसेज, उसको केस ऋषिकेश कह के पुकारा गया।
तो अलग अलग नामों से भगवान को जाना गया, कहीं मधुसूदन, कहीं माधव, कहीं केशव, कहीं दामोदर, इन सब नामों के साथ में एक एक लीला भगवान की जुड़ी हुई है। मधुसूदन भी मधु कैटभ नाम के असुरों को मारा तो मधुसूदन कहलाए। माँ यशोदा ने एक बार कृष्ण भगवान को रस्सी से बांध दिया था, ओखली से, ओखली मूसड़ जो होते हैं ओखली से, तो उनका नाम दामोदर पड़ गया। तो लोग दामोदर कह के बोलने लगे। दाम यानी रस्सी, उदर यानी पेट, रस्सी से पेट को बांध दिया, बांध दिया था दामोदर भगवान। छोटे घुटने के, घुटनों के बल चलते थे उस समय तो कृष्ण जी। तो यशोदा माँ को, और एक दिन नाराज हो गए क्योंकि यशोदा माँ गोदी में लेकर के दूध पिला रही थी, स्तनपान करवा रही थी, तो एकदम से ध्यान आया यशोदा जी को कि मेरा दूध तो आग पर रखा है कि निकल तो नहीं जाएगा। तो तुरंत ही कृष्ण जी को जमीन पर डाल के और दूध को संभाल ली, संभालने के लिए चली।